इस वीडियो में आपको बताऊंगी 40 साइज का कटोरी ब्लाउज कैसे बना। इस वीडियो में आपको कटोरी ब्लाउज के बारे में बता रही हूँ। ये वीडियो मैं सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर बना रही हूँ। उनका कहना है कि 40 साइज का कटोरी ब्लाउज कटिंग बताएं। तो देखिए ये मैंने पेपर ले लिया है, तो मैं सबसे पहले आपको पेपर पे बताऊँगी। तो अभी शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले आप अपने ब्लाउज़ की लंबाई ले लें। तो देखिए मैंने इस तरीके से अपने ब्लाउज़ की लंबाई ले रही हूँ। तो मेरे ब्लाउज़ की लंबाई है तैयार में साढ़े चौदह इंच। साढ़े चौदह इंच पे मार्किंग यहाँ पे मैंने डॉट लगा लिया है। और अभी हम लेते हैं शोल्डर। तो देखिए शोल्डर जो है इसके हैं ट्वेल्व इंच, तो सिक्स ले लेंगे, मुड्डे सिक्स इंच। देखिए जैसे फोर्टी साइज का है तो हम जब तैयार करेंगे तो फोर्थ भाग आएगा टेन इंच, तो यहाँ पर टेन इंच पर मार्किंग कर लेंगे और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लें। तो हमने ले लिया है ट्वेल्व इंच। अभी मार्किंग कर लेते हैं। देखिए ये हमारी मार्किंग हो चुकी है। अभी जो हमने लंबाई की मार्किंग ली है इसको भी कर लेते हैं और अभी इस मार्किंग को भी कर और यहाँ पर दो इंच जो लिया है इसकी मार्किंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके का ये यहाँ से यहाँ तक हमारी लंबाई हो गई। ये चेस्ट है और ये एक्स्ट्रा मार्जिन है। अभी मुड्डे की गुलाई कर देते हैं। तो देखिए मुड्डे की गुलाई 1.5 इंच इस तरीके से क्रॉस में मार्किंग कर देंगे। अभी इसकी शेप देंगे। तो देखिए ये मैंने कर्व ले लिया है। कर्व की सहायता से यहाँ पर हम इसकी गुलाई कर देंगे। तो यहाँ पर ये हमारी ये इस तरीके से इसकी गुलाई आ जाएगी। अभी नेक ले लेते हैं। शोल्डर से 2.5 इंच और जितना भी आप डीप पहनते हैं जो मैं ले रही हूँ आप उससे कम ज़्यादा ले सकते हैं। मैंने साढ़े छः इंच लिया है और यहाँ पर गुलाई कर देंगे। इस तरीके से एक बॉक्स बना दिया है। अभी नेक की शेप दे देंगे। शोल्डर से सेम रहेगा, नीचे से इसको हल्का सा ब्रॉड कर सकते हैं तो अच्छी शेप आ जाती है उससे। तो इस तरीके से डॉट करते हुए हम यहाँ पे ये मार्किंग कर देंगे। तो इस तरीके से ये देखिए नेक की शेप आ चुकी है। अभी हम जो ये लंबाई हो गई हमारी, अभी यहाँ से हम अपना कप साइज़ निकालते हैं। तो देखिए जो हमारा कप साइज़ है वो यहाँ पे साढ़े बारह इंच है। तो साढ़े बारह इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी मार्किंग हो चुकी है कप साइज़ की। अभी जो ये पार्ट है इसके हम तीन हिस्से करेंगे। ये मार्जिन को छोड़ देते हैं, जो दस इंच है दस इंच के तीन हिस्से कर लेंगे हम। तो यहाँ पे सवा तीन इंच के आसपास के ये हिस्से हमारे बनेंगे। तो एक हिस्सा हमने यहाँ पे कर लिया और एक हिस्सा हमारा ये हो गया। ये हमने दो हिस्से, एक हिस्सा, दो हिस्सा और तीन हिस्सा। अभी यहाँ पे आप अगर आपको कन्फ्यूजन होता है तो आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं।
तो ये इसमें क्या होगा, ये तो हमारा मार्जिन ऑलरेडी है ही, ये साइड में इतना पार्ट रहेगा और दो हिस्से में हमारी कटोरी आ जाएगी। अभी सबसे पहले आधा इंच की हम मुड्डे की तरफ गुलाई कर देते हैं। तो शोल्डर से नीचे से इसको उतारेंगे इस तरीके से और यहाँ पर शेप दे देंगे इसके। देखिए ये आधा इंच की शेप इस तरीके से आ जाएगी। अभी सेम इसी तरीके से यहाँ से हम ढाई इंच पे मार्किंग कर लेते हैं, एक डॉट लगा लेंगे ढाई इंच पे। गुलाई देने के बाद ढाई इंच ले लिया है। अभी जो हमने नेक लिया है, नेक से ऊपर ले लेते हैं हम सवा इंच के आसपास। अब यहाँ से कटोरी निकालेंगे तो यहाँ से हम इस तरीके से ये डॉट बनाएंगे। देखिए यहाँ से इस लाइन से हम इसको अटैच कर देंगे डॉट को। तो यहाँ से आप इस तरीके से, तो देखिए इस तरीके से हमारी ये कटोरी आ जाएगी। ये कटोरी रहेगी, ये साइड का पार्ट रहेगा। अभी यहाँ पे हम कटोरी की शेप दे देते हैं। तो यहाँ पे हम एक इंच ऊपर की तरफ लेंगे और एक इंच से इस तरीके से इसकी शेप दे देंगे यहाँ से। और सेम आपको यहाँ से भी आधा इंच लेना है। आधा इंच हमने ऊपर वाले पार्ट में से लिया है जो हमारा कप साइज है, और यहाँ से भी इस तरीके से इसकी डॉट लगा लेंगे और उसके बाद आप इसको इस तरीके से यहाँ पर मार्किंग कर देखिए तो ये पार्ट हमारा यहाँ पर कटिंग में चला जाएगा और यहाँ से आप इस तरीके से इसकी अभी अच्छे से शेप दे सकते हैं। तो ये ड्राफ्ट कुछ इस तरीके का रहेगा। ये इस कटोरी हो जाएगी, ये साइड का पार्ट, ये नीचे बेल्ट। अभी हमने नीचे बेल्ट में मार्जिन नहीं लिया है तो यहाँ पे आप एक इंच का मार्जिन ले लें, जो कि फिनिशिंग के लिए चाहिए, दोनों साइड की फिनिशिंग के। देखिए इस तरीके से ये ड्राफ्ट रहेगा, ये हमारा सिलाई मार्जिन हो जाएगा। अभी जो ये ड्राफ्ट है, इस ड्राफ्ट को हम कट कर लेते हैं। तो देखिए ये पार्ट हमारा बेल्ट है और ये हमारा कप साइज है। अभी कटोरी को भी कट कर देते हैं। देखिए अभी इन पार्टों को हम हटा देते हैं। ये दो पार्ट तो सेम रहेंगे, इसमें हमको भी कुछ भी चेंज नहीं करना है क्योंकि हमने इसमें बेल्ट में भी एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है, तो कुछ नहीं करना है, सिर्फ बेल्ट की हल्की सी गुलाई कर देनी है। तो पहले इसको भी कंप्लीट कर देते हैं। तो यहाँ से हमने जो ये आधा इंच का मार्किंग किया था यहाँ से हम ले लेंगे और इस साइड से भी हल्का सा ले लेंगे। तो देखिए ये बेल्ट हमारी अभी कंप्लीट हो चुकी है। बेल्ट में और इसमें साइड के पार्ट में कोई भी चेंज नहीं करना है। अभी हम इसकी कटोरी निकालते हैं। देखिए ये जो बचा पेपर है, कटोरी अगर आप थोड़ा सा क्रॉस में निकालेंगे तो कटोरी की जो फिटिंग है बहुत ही अच्छी आएगी। तो मैं थोड़ा सा इसको क्रॉस में निकाल देती हूँ। तो इस तरीके से मैंने पेपर को यहाँ पे क्रॉस में रख लिया है। देखिए रखने के बाद पहले तो हम सेम मार्किंग कर लेंगे जो हमारी ये कटोरी की शेप है, सेम शेप में इसको पहले ड्रॉ कर लेते हैं।
तो देखिए अभी हमने सेम कर लिया है, इसको हटा सकते हैं आप। अभी जो भी चेंज करना है अभी इसमें हमको चेंज करना है। तो सबसे पहले हम इसको, इसका सेंटर ले लें। अब यहाँ से हम डेढ़ इंच नीचे की तरफ एक मार्किंग कर लेंगे। पहले डॉट लगा लेते हैं, एक साथ मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ से डेढ़ इंच ले लिया लंबाई में, डेढ़ इंच हमने बढ़ा दिया है। अभी एक इंच हम इस साइड में बढ़ा देंगे यहाँ पर, और सेम एक इंच हम यहाँ पर बढ़ा देंगे। दोनों साइडों में एक एक इंच बढ़ाना है, नीचे की तरफ डेढ़ इंच बढ़ाना है। अभी जो ये साइड है यहाँ पे सिर्फ आपको एक सिलाई का मार्जिन ही लेना है, जो भी आपका सिलाई का मार्जिन है। और स्केल की सहायता से हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देते हैं। देखिए ये वाली लाइन ड्रॉ हो चुकी है। अभी यहाँ से भी आपको जो नेक की साइड है सिर्फ यहाँ पर भी हमको सिलाई का ही मार्जिन लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है जितना हमारा सिलाई में जाएगा। और इस तरीके से इसको नीचे हमने जो एक इंच बढ़ाया वहाँ तक इसको लेके जाएंगे। देखिए इस तरीके से। अभी इसको भी आप अच्छे से लाइन ड्रॉ कर देखिए इस तरीके से इसकी शेप आ जाएगी। नेक हमारा सेम रहेगा, इसमें हमने कोई भी चेंज नहीं करना है। अभी हम यहाँ पे मार्किंग करते हैं। तो जो हमने ये डेढ़ इंच का मार्किंग किया था इस कोने से हम यहाँ पे देखिए ये वाली लाइन आप देख लें, इस तरीके से इसको क्रॉस में ले लेंगे। यहाँ पे लाइन ड्रॉ सेम इस साइड में भी इसी तरीके से ले लेंगे मार्किंग। तो इसका जो शेप है कुछ इस तरीके से आ जाएगा। जो हमारी कटोरी थी ये वाला अंदर वाला मार्किंग था जो हमने लिया एक इंच इस साइड से, एक इंच इस साइड से और डेढ़ इंच नीचे की तरफ से। अभी प्लेट की मार्किंग कर लेते हैं। प्लेट आपको साढ़े तीन इंच लंबी लेनी है, ये साढ़े तीन इंच में लंबाई में, और यहाँ से आपको डेढ़ इंच इस साइड से लेना है और डेढ़ इंच इस साइड से लेना है। टोटल प्लेट हमारी तीन इंच की आएगी दोनों साइडों से डेढ़ डेढ़। देखिए इस तरीके से ये हमारी कटोरी की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब इसी ड्राफ्ट पर इसको हम कट कर लेते हैं। तो देखिए ये कटोरी ब्लाउज का ड्राफ्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। बैक जैसा आप कटिंग करते हैं वैसा ही करना है। बैक और स्लीव में कोई भी चेंज नहीं करना है। सिर्फ जो भी चेंज करना होता है हमको ये सेंटर वाली कटोरी में चेंज करना होता है। तो देखिए कितना आसान था इसे बनाना। और इसी ड्राफ्ट को रख के आप कपड़ा कट कर लें और फिर कपड़े पे सिलाई के वीडियो मैंने काफ़ी डाले हैं, तो आप मेरा सिलाई का वीडियो देख। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको सबसे पहले मेरी नई नई वीडियो देखने को मिले।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.